हलो दोस्तों कैसे है आप सब मैं मेद करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और बहुत ही ठीक ठाक होंगे आज की इस वीडियो में पपिता के बारे में हम बात करेंगी तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले एक रूकेस्ट करूँगा अगर अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो पिलिज सबस्क्राइब कर दिजे और साथी साथ बेला आइकन घंटी को भी दबा दिजे ताकि हमारे आने वाले नोटिफिकसन सबसे पहले आप तक पहुचे ताकि कोई भी अपडेट आप से मिच नहों तो चलिए दोस्तों वीडिये स्टार्ट करते हैं पपाया इटिंग बेनिफिट्स इन गुनों से वरा है पपिता फायदे जान इसे खाने से खुद को नहीं रोक पाएंगे आप बेनिफिट्स आफ पापाया स्वाद और पोशन से भरपूर पपिता कोई ऐसे महतुपुन पोशक तत्यों का वंडार है जो हमारे पूरे सरीर के लिए फायदे मन्द है पपिते में भरपूर मातरा में विटामिन के मेजुद होता है पपिता को डाइट में सामिल कर बालों को हेल्दी रख सकते हैं पपिते के सेवन से कवज में आराम मिल सकता है पपिता एक ऐसा फल है जिसे भारत सहीद दुनिया भर में खुब खाया जाता है खास तोर पर fitness, fix तो इसके दिवाने हैं क्योंकि इसका स्वाद भी बहुत खास और होता है स्वाद अवर पोसन से भरपूर पपिता कोई ऐसे महतुपन पोसक ततो का भंडार है जो हमारे पूरे सरीर के लिए फायदे मंद है आपको बता दे कि पपिते में कार्बोहाइटरेड, फाइबर, प्रोटीन, विटामिन C, विटामिन E, विटामिन B9, पोटेशियम और मैगनिसम एक बहतरिन स्रोथ है इसके अलावा साथ और इसके साथ ही इसमें कैलशियम, विटामिन B1, विटामिन B3, विटामिन B5, विटामिन E और विटामिन के जैसे पोसक पाये जाते है और जो सरीर को कोई लाब बहुचने में मदद कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं पपिता खाने का सही समय और फाइदे नमबर वन अगर आप पाचन सम्बंदी समस्या से प्रिसान है तो आप अपनी डाइट में पपिते को सामिल कर सकते हैं पपीते में मेज़ूद पपुन नामक एंजाइम प्रोटीन को आसानी से पचाने में मदद कर सकता है नमबर टू बालों को हेल्दी रखने के लिए स्केल्प और हियर ठीशू को गुरो करने के लिए आप पपीते का सेवन कर सकते हैं पपीते में विटामिन ये मेज़ूद होता है और विटामिन ये सीवम को प्रेडियूस करने वाले अविश्यक पोसक तत्वों में से एक हैं सीवम बालों की नमी को बनाए रखने में मदद कार है अगर आप भी कमजोर हड्यों की समिश्या से प्रेशान है तो रोजाना सुभो पपीते का सेवन कर रहे पपीते में वरपूर मातरा में विटामिन के मेज़ूद होता है जो केल्शियम के अब सोसन को ब्रहवा देने का काम करता है जिससे हड्डियों को मुझबूत बना सकते हैं नमबर चार इसकीन को हेल्दी रखने के लिए पपिता इसकीन को फिरी रेडिकल्स से होने वाले डेमेज से बचाव करने में मददगार माना जाता है फिरी रेडिकल्स प्रोडक्ट इतना ही नहीं ये रेडिकल्स फाइन लाइन्स जैसे समश्यों से बचाने में भी मदद कर सकता है दोस्तों पपिती का इस्तेमाल सुबह खाली पेट में करना चाहिए उसमें आपको बहुती फाइदा वो पहुचेगा